नमसकार दोस्तों वेल्कम टो टोडे एकजाम दोस्तों आज ए 13 अप्रेल 2021 तो आज के इस वीडियू हुम 13 अप्रेल 2021 के जो भी जोवे Most Important Current Affairs के स्वाल बनते हैं उन सभी स्वालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे और 13 अपरेल के सभी करेंट अपेर्स के स्वालों को जरूर याद करें और इस वीडियो के लास्ट में हमेशा की तरह एक सवाल अभ्यास के तोर पर आप से भी पूचेंगे जिसका जवाब आपको कमेंड बॉक्स में लिखकर बताना होगा इसलिए इन सभी सवालों को आप पहले जरूर याद करें तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला सवाल पहला सवाल है हाली में भारत और किस देश के बीच ऑनलाइन क्रिकेट टूनामेंट आयोजित कराया गया है तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब देगा option B यह नी हाली में भारत और अमरिका देश के बीच एक online cricket tournament आयो जित करया गया था भारत और किस देश के बीच भारत और अमरिका देश के बीच और ये cricket tournament कब आयो जित करया गया था वो करा गया था 8 अप्रेल 2021 को ये लाइस्टम की तरह के तहते इस टूनामेंट को आयो जित करा था जिसमें अमैरिका देशे हैं वो भारत को 13 रन से हरा कर इस मैज़ को जिता था किस देश के भी इस किया था? वो कियाता है भारत और अमरीका दीज और ये क्याओन समय था ये एक ओनलाइन क्रिकेट टूनामेंट आयोजित कराए गया था इसी परकार अगला दूसरा स्वाल है किस मान कवी की तपस्तली का नाम महबूद पूर से बदल कर परसोली क्या गया है तो दोस्तो इस सवाल का सही जवाब उजाएगा option डी अन्य हाली में प्रस्चिद कवी सूर्दाजी की तपस्तली है जिसका नाम था महबूद पूर जिसे अब बदल कर राजसोर रिकॉर्ड में प्रसोली कर दिया गया है किस महानकवी की तपस्तली का नाम बदकल परासोली क्या गया है वो क्या गया है महानकवी सूर्दाजी की तपस्तली की जिनका पुराना नाम क्या था महबुत पर जिसे अब नए नाम क्या दिया है परासोली नाम दिया गया है और ये किस ने दिया था वो दियता है राजस्व विबाग ने दिया था जिसका नाम अब हो जाएगा परासोली जिसका पुराना नाम था महबुतपूर और ये किस महानकवी की तपस्तली थी वो थी महानकवी सूर्दाजी की तपस्तली थी इसे परकर अगला तीसरा सवाल है किस राजिये में दिव्यांगों के लिए निसुलक 50 किलोमेटर यात्रा की गोशना की हैं तो दोस्तो इस सवाल का सही द्वाब हो जाएगा ओप्सन इनि हाली में दिव्यांगों के लिए निसुलक 50 किलोमेटर की यात्रा की सुरूआत्रा की हैं यानि जो दिव्यांग लोग होगे वो 50 किलो मेटर तक की यात्रा हैं वो बस में और ड्रेल में वो एकदम फ्रीक कर सकते हैं इसी परकार अगला सवाल है किस राज्य सरकार ने 14 दिन का मास्क अभ्यान शुरू किया हैं तो सवाल का सही जवाब जाएगा ओप्सन है किस राज्य सरकार ने 14 दिन का मास्क अभ्यान शुरू किया हैं वो क्या हैं उडिसा राज्य सरकार ने 14 दिन के मास्क अभ्यान के तैथ उन्होंने लोगों को कोरोना वाइरस से निपटने में देश की मदद करने एं मास्क लगाने वाले पर दुगोना जुर्माने लगाने की की गोसना की है किस राजे सरकार ने की है उडिसा राजे सरकार ने जिन्होंने हाली में 14 दिन का मास कर ब्यान शुरू करने की गोसना की है इसी परकार अगला सवाल है फीपा ने किस देश के फुटबॉल फैडरेशन को निलम्बित्त किया है तो दोस्तों इस सवाल का सही दव football federation को वो लगए हैं पाकिस्तान फुटवाल federation को क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान की सर्पार है जो फुटवाल पाकिस्तान फुटवाल मासंग में हस्ट सेट करने की वजे से फीफा ने अब इसको आ इस्ताई रूप से अधिकारों को वापिस लेते विए फुटवाल स्विजर्लेंड देश में हैं इसी परकार अगला स्वाल है किस देश ने टोकियो ओलम्पिक 2021 में भाग ना लेने की गोसना की हैं तो दोस्तो इस सवाल का सही जवाब जाएगा आप्सन ए यह नि उत्री कोरिया देश हैं जिन्होंने हाली में सुरू होने वाला टोकियो ओलम्पिक 2021 में भाग लेने की ना भाग लेने की गोसना की हैं यानि उत्री कोरिया देश हैं जो टोकियो ओलम्पिक 2021 हैं उसमें भाग नहीं लेगा और टोकियो ओलम्पिक 2021 का आईजित कब होगा वो होगा 23 जुलाई से लेकर 8 अगस्त के बीच कब होगा 23 जुलाई से लेकर 8 अगस्त के बीच जापान के टोक्यो सहर में आयोजित होगा और आपको बता दे कि टोक्यो ओलम्पिक का आयोजन है वो पिसले साल 2020 में होना था परन्तु कोरोनो वाइरस के चलते इस मामारी के चलते इसे साल 2021 के लिए टाल दिया गया था जो अब 23 जुलाई 8 अगस्त के बीच आयोजित किया जाएगा जिसमें उत्तरी कोरिया देश हैं वो भाग ना लेने की गोशना की है इसी परकार अगला स्वाल है परदान मंत्री नरंदर मोदी ने टीका उत्सव कब मनाने की गोशना की है तो दोस्तो इस सवाल का सही जवाब जाए का आप्सन बी यानी 11 अप्रेल से लेकर 14 अप्रेल तक परदान मंतरी नरंदर मोदी जी ने टीका उत्सव मनाने की गोशना की है किस ने की है परदान मंतरी नरेंदर मोधी जी ने और किस उत्सव की की है वो की है टीका उत्सव यानि COVID-19 के जो टीके लगते हैं उनका उत्सव है वो 11 अप्रेल से लेकर 14 अप्रेल के बीच इस टीका उत्सव को आयोजितिक किया जाएगा क्योंकि और ये वरतमान में COVID-19 टीका करना अभ्यान है वो माराष्टर, गुजरात, राधस्तान जैसे राजियों में चल रहे हैं जिसमें पर्मु को वैक्सिन और COVID-19 के टीके लगए जा रहे हैं और दोस्तों आपको बताते हैं कि भारत देश ऐसा एक देश मातर देश मना है जो COVID-19 का टीका 84 देशों में 64 मिलियन खुराक बेजी हैं जिसमें मैक्सिको, कनाड़ा और ब्राजिल जैसे देश हैं वो सिर्षिस्तान पर हैं कितने देशों में की हैं? 84 देशों में और कितने मिलियन? 64 मिलियन टीके की खुराक बेजी थी और हाली में परदान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने बारत में टीका उत्समनन की गोशना कब की थी? वो की थी 11 अपरेल से लेकर 14 अपरेल के बीच इसे परकार अगला अंतिम सवाल है विशु होमियोपैती दिवस निमन मैंसे किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्सन है बी यानी 10 अप्रेल को प्रतिवर्स विश्य होमियोपेथी दिवस से मनाया जाता है कब मनाया जाता है विश्य होमियोपेथी दिवस हर साल वो मनाया जाता है 10 अप्रेल को क्योंकि दोस्तों होमियोपेति के जनक माने जाने वाले जर्मन मूल के इसाई फैटरिक सैम्यूल हैमी मैन है जिनका जनम है वो 10 अपरेल को हुआ था किसका जनम होता फैडरिक सैम्यूल हैनी मैन है जिनका जनम 10 अपरेल को हुआ था जिसको होमियोपेति के जनक कहा जाता है इसलिए हर साल आप विश्व होमियोपेति दिवसें वो 10 अपरेल को मनाया जाता है तो दोस्तो ये थे 13 अपरेल 2021 के कुछ most important current affairs के सवाल उमीद करता हूँ इस सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होगी अगर याद होगे तो इस वीडियो को लाइक करें चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें और दोस्तो इन सभी सवालों का PDF फाइल है वो आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप से डाउनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम ग्रूप का लिंक है आपको हमारे इस वीडियो की description मिल जाएगी जहां से आप टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन कर लिजी और इन सभी सवाला का PDF और अन्य मोडल पेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं और दोस्तो अब इस वीडियो की लास्ट में एक अभ्यास सवाल है जिसका दवाब आपको comment box में लिख कर बताना है तो आज का अभ्यास सवाल है किस राज्ये ने सब्ता में 5 दिन काम करने की गोशना की हैं तो दोस्तों हाली में किस राज्ये में 5 दिन का काम करने की गोशना की हैं इन मेंसे कौन सा option सही है वो आप comment में जरूर लिख कर बताएए और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ